फ्रेंड्स, मैं हूं Dr Himanshu Aggarwal. मैं एक RHEUMATOLOGIST हूं Max Superspeciality Hospital Delhi में और मेरा क्लिनिक है Preet Vihar में। आज हम आपसे diet को लेके बहुत ही इंपॉर्टेंट टॉपिक पे डिस्कस करेंगे कि arthritis पेशेंट्स ठंडी चीज़ें जैसे Ice Creams, Cold Drinks, ठंडा पानी पी सकते हैं। क्या ठंडी चीज़ें खाने से उनका arthritis बढ़ तो नहीं जाएगा? ये ऐसा कॉमन क्वेरी है या कॉमन डाउट है जो मेजॉरिटी arthritis पेशेंट्स हमसे पूछते हैं। उनको ये क्वेश्चन से काफ़ी परेशान करता है कि क्या वो ठंडी चीज़ ले सकते हैं, क्या वो ठंडी आइटम्स खा सकते हैं। सो, आज इसी के बारे में हम चर्चा करेंगे। देखिए, कॉमन परसेप्शन है आ, कि ठंडी चीज़ें जैसे ice creams, cold drinks, fruit juice, fridge का पानी, ठंडा पानी अगर आप लेंगे तो आपका arthritis बढ़ जाएगा और अधिकतर arthritis पेशेंट्स इनका सेवन नहीं करते हैं। वो ऐसा इसलिए नहीं करते हैं क्योंकि उन्हें बड़े बुज़ुर्गों ने ऐसा बचपन से बताया है। एक आयुर्वेदा डॉक्टर्स, होम्योपैथ डॉक्टर्स भी कई बार यही बताते हैं, ज़्यादातर लोग यही बताते हैं, ज़्यादातर ऑल्टरनेटिव मेडिसिन प्रैक्टिशनर्स यही बोलते हैं कि आप ठंडी चीज़ें बिल्कुल इस्तेमाल नहीं करिए, इसके करने से आपका arthritis बढ़ सकता है। सो, इस तरह से हमारी मन की मेंटल कंडीशनिंग हो जाती है बचपन से ही और ज़्यादातर लोग ठंडी चीज़ें को इस्तेमाल नहीं करते हैं। सो, वो चाहे मई जून की सड़ी गर्मी हो, टेम्परेचर्स जहाँ 40-45 डिग्री पहुँच जाते हैं, आप फैमिली फ्रेंड्स के साथ डिनर पे गए हों, पार्टी में गए हों, अपने बच्चों के साथ कहीं पिकनिक पे गए हों, हिल स्टेशन गए हों, तो हम देखते हैं कि arthritis पेशेंट्स बिल्कुल ठंडी चीज़ों का इस्तेमाल नहीं करते हैं। सो, इस ठंडी चीज़ नहीं करें तो उससे दिक्कत क्या है? दिक्कत यही है कि आपकी बेसिक क्वालिटी ऑफ लाइफ ख़राब होती है। आप छोटे छोटे एंजॉयमेंट्स का लाइफ में मिस करते हैं। आप अपने बच्चों के साथ जाते हैं तो आप Ice cream नहीं खाते पाते हैं, आप Ice cream नहीं, Cold Drinks नहीं पी पाते हैं, आप जूस नहीं पी पाते हैं। सो इससे पेशेंट्स को एक फ्रस्ट्रेशन क्रिएट होती है और उन्हें लगता है कि वो वास्तव में एक पेशेंट हैं, जबकि हम पेशेंट्स, arthritis पेशेंट्स को मोटिवेट करते हैं कि वो नॉर्मल जैसे लोग सभी लोग रहते हैं वैसे ही रहें, जितना हो सके नॉर्मल diet का इस्तेमाल करें, जिससे उन्हें ये फीलिंग ना हो कि वो किसी बीमारी से ग्रसित हैं। बट अगर आप, जाहिर सी बात है कि ठंडी चीज़ें नहीं खा रहे हैं, Ice cream नहीं पी रहे हैं, कोल्ड ड्रिंक नहीं पी रहे हैं, आप दोस्तों के साथ गए हैं कहीं, वो कहेंगे आप क्यों नहीं खा रहे हैं, आप कहेंगे हम arthritis पेशेंट हैं तो हम नहीं खी सकते हैं, तो आपको रियल सेंस में एक पेशेंट की फीलिंग क्रिएट हो जाएगी। इससे आपको फ्रस्ट्रेशन होगी, डिप्रेशन होगा, आप आ, बहुत ही बीमार फील फील करेंगे। सो आ, देखिए, साइंस में ऐसा कोई प्रूफ नहीं है कि ठंडी चीज़ें, ice creams, cold drinks, fruit juice, ठंडा पानी से आपका arthritis बढ़ता है। हमारे बहुत सारे लोग ठंडी चीज़ें खाते हैं जैसे नॉर्मल लोग खाते हैं और वो ठीक भी रहते हैं। कुछ लोगों में हाँ ये ज़रूर है कि ठंडी आइटम्स खाने से, आइसक्रीम्स खाने से, Cold Drinks से थोड़ा बहुत दर्द होता है, बट मेजॉरिटी पेशेंट्स को ऐसा नहीं होता है। सो बट अगर आप सोच के चलेंगे कि आपको फ्रिज का खाने, ठंडा पानी पीने से या फ्रिज की Ice cream खाने से दिक्कत होगी तो शायद आपकी बॉडी उस तरह से ही रिएक्ट करेगी और आपको दर्द बढ़ सकते हैं। बट अगर आप एक मन से ये अपने थॉट प्रोसेस को निकालें तो शायद आप ठंडी चीज़ें खा सकेंगे और अपना नॉर्मल लाइफ लीड कर पाएंगे। सो, मेरा यही एक कहना है, आप डरिए नहीं। जैसा नॉर्मल लोग इस्तेमाल करते हैं आइसक्रीम्स, Cold Drinks का, आप आप भी वही कर सकते हैं। ऑफ कोर्स एक्सट्रीम किसी भी चीज़ का बुरा है, तो मैं ये नहीं कह रहा कि आप रोज़ Ice cream खाएं या रोज़ Cold Drinks पिएँ, वो तो आपको एक जनरल हेल्थ के लिए अच्छा है भी नहीं। बट एक नॉर्मल लोग जो लोग होते हैं उसी तरह आप जिएँ और अपनी छोटी छोटी खुशियों को मिस नहीं करें। So thanks, enjoy your life and don't be afraid of colditems and I think आप ज़्यादातर लोग ठंडी चीज़ें ले पाएंगे और नॉर्मल लाइफ लीड भी कर पाएंगे। Thanks a lot. आशा करता हूँ कि आपके कुछ डाउट्स क्लियर होंगे। अगर आपको कोई और भी डाउट हो प्लीज़ तो आप कमेंट करिए, सो मैं कोशिश करूँगा और भी क्वेरीज़ के आंसर करने के लिए। Thank you.